राधी राधी फ्रेंड्स, ओम गम गणपते नमा, ओम नमो भगवते वाशु देवाई आज हम सिरीमत भगवत कीता चोथा अध्याय ज्यान कर्म सन्याश्यों के 49, 44, 41 और 42 विश्लों का बढ़न करने जा रहे हैं जीते इंद्रिय साधां परायन और सर्दावान मनुश्य ग्यान को प्राप्त होता है तथा ग्यान को प्राप्त होकर वहविना बिलम के ततकाली भगवत प्राप्ती रूप प्रम सांति को प्राप्त हो जाता है बिवेगीन और चरता रहित संसय युक्त मनुष्य परमार्थ से अवसे ब्रस्ट हो जाता है ऐसे संसय युक्त मनुष्य के लिए नई है लोग है नपड़ लोग है और नचोखी है ये धनजय जिसने कर्म योकि विद्धी से समस्थ कर्मों को प्रमात्मा में अरपन कर दिया है और जिसने विवेग द्वारा समस्थ संसों का नास कर दिया है ऐसे बश्मी के वे अंत्यकरनवाले पुरुष को कर्म नहीं वानते इसलिए है भरतवंसी अर्जुन तो हिर्दय में इस्तित इस अज्यान जनित अपने संसे का विवेग ज्यान रूप तलवार द्वारा छे दिन करके समप्त रूप कर्म योग में इस्तित हो जा और यूद क के लिए खड़ा हो जा इस प्रकार उपनिसाद प्रमिद्या तथा योग शास्त्रूप श्रीमत भगवत गीता के श्रीक कृष्ण अर्जुन संबाद में ज्यान कर्म सन्यास योग नाम चत्वत्याय संपूं हुआ रादे रादे ओम नमो भगवते वासु देवाई मेरे च झाल